मनुस्य शरीर बड़ा अनमोल, सत्गुरु मिले देद देगोल, मैं तो ऐसा सत्गुरु पाया, मेरा रोम रोम महार साया, इगो देव, सारः शदयं तरब से, पाउं तेरा भेव, सुरत समाये शद में, परकुँ जय गुरुदेव जय गुरुदेव जय गुरुदेव शर्वसमत शर्वत रश्मानिये परंपोज गुरुजी महराज उपस्थे सभी सर्षम के धर्म प्रेम बच्यों बच्यों गुरु महराज की अपार दया महर हुई 19 दिसंबर 2021 को मध्यान की वेला में अराथ के आप सभी प्रेमियों का पुड़िमा के दिन दर्शन का अउसर मिला जगहन की पुड़िमा है बहुते लोग नदियों मैशनान करने के लिए गए होंगे तेथ अस्थामों पर आज मेला लगा होगा जहां पर कभी शंत महात्मा रहे हैं वहीं पर उनके अस्थाम बन गए उन्होंने जिन देविद यो टौं को जिन आराथ को याद किया उनका भी अस्थाम लोगों ने बना लिया जादाता नदियों के किनारे ही इया आज्थान महात्मों ने बनाया था लोग जाते थे पहले के समयने नदियों मैशनान करते थे अर उनके अस्थामों पर जहां पर रिश्यमों नão योगी योगेशा अस्थांथ रहते थे उनके आश्रमों पर जा करके और अच्छी अच्छी बातों को सुनते थे और जो बातें सुन करके आते थे उनको मानते थे जैसा वो बताते थे वैसा करते थे ग्राश के आश्रम में कैसे रहा जाए भाई भाई के साथ कैसा पर उभार करे पेटा पत्र के साथ कैसा बर्ताव करें पत्पत्नी का अफ़ाज क्या होता है यह सब वहाँ शीखते थे और जब उस तरह से घर में आ करके आचरन करते थे तब यही कराश्ट आश्वम देखो प्रेमियो शर्ग जैसा था अब देखो घर-घर में बीमारी, घर-घर में लडाई जगड़ा घर-घर में इर्शाद्वेश, बैमनस्ता घर-घर में आप देखो कि एक दूसरे के खून के प्यासे तक हो जा रहे है देखो यह मात्मों का छेत्र है यह कही मात्मा नहीं यहां कई महत्मा रहे हैं और तारिक शक्तियां भी इस शेटर में रही है शेत्रकूद आपका मशूर है यहां राम आय थे, रुके थे, रहे थे आप देखो गोश्वामी जी महराज का भी आस्थान रहा है गुरु महराज भी हमारे इसी बंदेल खंड में आपके स्वंजो जर्मुष्करा के आगे एक बार बताए कि मैं इधर साधन करता था आया था गुरु महराज के पास चरिश्टो साल रहने का मोगा मिला गुरु महराज के साथ पिरम्यू मैं आया था इधर गुरु महराज ने बताया कि मैं यहां इदा रहा था और यहां रहता था साधना करता था बशोठ में गुरु महराज के गुरभाई रहते थे उन्हों न भी बताया कहा यहां से छोड़ी ही दूर है पंच्छे किलो मेटर साथ किलो मेटर की दूरी पर जहां पर Guru महराज भी अनि साधना के थे तो आप ऐसे धार्मिक शेत्र के हो कि जहां पर अनि समझ लो कि संतों का निवास रहा है संतों का उपडेश होता रहा है लेकन उस उपडेश को अनि शेत्र के लोगों ने ज्नों ने छोड़ दिया वो देखो परिशान है परादर के उसाद परादर किसको कहते हैं भाग भाग के हिसाब से उनको धन दौलत यह सर तो मिला ऐश रहां तो मिला लेकिन शांती नहीं है खुश नहीं है वो कोई न कोई तकलीप कोई न कोई समस्या कोई न कोई देखकर आती रहती है तो कारण क्या है कारण यह है कि उन्होंने जो बताया उसको माने नहीं उन्होंने जैसा किया वैसा लोगाचर नहीं कि तेखो एक ही हुकुम पर पिता के और राम ने राजिकद्टी पर ठोकर मार दिया था जंगल के ले गए थे हां कि एखो प्रेमियो कि शीता जी अगर चाहती तो जब खोज करने के लिए हममान जी शीता के लिए गए थे और अशोक बादिका में उनको बैठा देखा और प्रगत हो करके जब उन्होंने कहा कि मैं दूट हूँ राम कार और प्रिश्वास उनको हो गया यह राम के दूट है तो अगर चाहती तो उनके साथ चली आती और जो पहाल उठा करके हाथ में ला सकता है सीता को अठेली पर बैठा करके इसे अवला करके राम के सामने ख़ड़ा कर देता है लेकर नहीं आई एक धर्म एक बरत्ने मा और काई बचन मन पच पच प्रेमा पति के चरुन के लावा और किसी को अजि देखती ही नहीं थी पचियो आपको जयान देने जरुवत है राम कितना समझानी के कोशिश किया राम का था आपके हाँ होती होगी सुनती होगी कितना समझानी के कोशिश किया जा जाकर के अशोक वाजका में एक बार बिलोक मम ओरा एक पार मेरी तरफ तुम देख लो लेकर अगर बात भी करते थी तो तिर्न धर ओट कहां बाइदे ही और तिनका लगा करके बात करते थी कि उसकी आंखों से आंखें नहीं जाएं तो आपको समझनी के जरूरत है कि उस आदर्स का पालन जब करोगे तब शांती और सकून मिलेगा तब समझो कि तकलीफ में दूर होंगी राम का राजिम में जखो कोई कोरिय पाहिल दूला लंगला होता ही नही था पमिट्र नहीं होती थी जवानी में लोग मरते नहीं थे बुड़ापा जब आती थी समय पूरा होता था तब दुनिया संसार से जाते थे ऐसी वर्ता थी कि प्याणो पर मदमख्यों के छटे लगे रहते और मद्र को निकाल लेते लोग मदमख्यों हट जाती थी जैसे गाय दूर दे देती है जब देखती है कि दूर निकालने लिए आ रही है ऐसे मद्र निकालने के लिए मदमख्यों हट जाती थी जब चाहते थे तब दूर दूर लेते थे आप एसम जो मौड़े बाज इंचल रामचंदर के राज किसामान खेट में खड़ा होकर के पानी मांगता था बादर बरस जाते थे तो जिस तरह से उन्होंने किया उस तरह का अगर करने लग जाएं तो अभी ये प्रकृत्ति जो है ये साथ देने लग जाएं समय पर जाड़ा, समय पर गर्मी और समय पर बरसाथ होने लग जाएं फिर ये जो शीत लहर चल रही है ये ठंडी हवा चल लही है इस तरह से तकलीब देने वाली ये हवा नहीं चलेगी आपको समझने की जरूरत है ये हवा भी आड़मी के लिए जरूरी है ये पानी भी जरूरी है सूरज की रोशनी भी जरूरी है आग जिसको कहते हो ये सब जरूरी है लेकिन ज़्यादा कुई चीज हो जाती है तो वो नुकसान करती है बच्चियों देखो रोठी बनाती हो चूले पर तो जब उसका आज कम रखती हो गर्मी कम रखती हो तो रोठी पक जाती है चावल पक जाता है और वही आग जब तेज हो जाती है चावल जल जाता है रोठी जल जाती है ऐसे ही आप ए समय जो सूरज जब तेज अपने लगता है तो गर्मी बढ़ जाती है जब हावा कर्मी के महीने में तेज चलने लग जाती है तब कर्मी बढ़ जाती है लू उसको कहते हैं कि लू चलने लग गया यही थंदी के महीने में जब हावा तेज चलने लगती है थंदी भी ब इसा नहीं था, सब मौसम अन्कूल था, और बहुत खुशाल लोग रहते थे, आनि सम्झो कि तपन नहीं होती थी, जलन नहीं होती थी, ज्यादा थंदी नहीं होती थी, ज्यादा बर्शा नहीं होती थी, आति बरिष्टी जसको कहते हैं, नहीं होती थी, पहले के समय में वोग बोते थे, 27 बार काटते थे, ऐसा थर आप समझ लो, लिकर नब कोई अगर पानी चाहे तो ओला पर्थर कुटरते देती है, गर्मी चाहे ठंडी परने लगती है, ठंडी चाहे तो गर्मी बढ़ जाती है, आदमी जैसे इनके नियम के खिलाब काम कर रहा है, ऐसे यह भी खिलाब चलने लग गए, सजा देने के लिए, पहले सजा यह नहीं देते थे, यह सब दोस्त थे, तरह से आदमी के, जैसे कहते हैं, कि कोई दोस्त होता है, और वही दुश्मन बन जाता है, जब दोस्त रहता है, तो मदद करता है, दुश्मन बन जाता है, तो जानलेवा हो उसी तरह से यह हो गया। लगन पहले के समय में ऐसा नहीं था। लोगों की नियर सही रहती थी जए सब्सक्राम के राजी में थाूदा हांजे कर्मे ने आपको राम का ही बताया कि जननी सम्झाने पर नारी और धन पर आय विष्टे विष्भारी। दूसरे के धन को चेहर की तरह से लोग समझते थे। दूसरे की मा बहन को अपनी मा और बहन की तरह से समझा करते थे। आज इस वक्त पर देखो कब किसकी नियत खराब हो जाए। और जब से शराब का नशीली गोलियों का नशे की जरीबुंटियों का परचलन जादा बढ़ा लोग इसका इस्तेमा करने लगे तब से तो अपनी मा बहन बहू को भी पहचान नहीं पाते हैं। आखों के सामने परदा पढ़ जाता है, कालिमा आ जाती है, समझो की अंधा हो जाता है आदमी। तो प्रेमियों कहने का मतलब यह है कि जब से यह मांस आहार बढ़ा, मांस का से वन लोग करने जब से आई तब से यह पहचान लोगों के खातम हो वे तो किसकी भूमी है? यह राम की भूमी है, कृष्न की भूमी है, महावेर की भूमी है, पुद्र की भूमी है, परस्राम की भूमी है, यह किसकी भूमी है? यह कबीर की भूमी है, वो सौमी की भूमी है, पल्टो नानक इनकी भूमी है, यह अनि शोड़याजी महराज कि अरदा स्वामी कहा गया, उनकी भूमी है, यह हमारे गुरु महराज का लिछेतर है, कितनी बार गुरु महराज बंदेल खंड में आये, यह उनकी भूमी थै, अब इस अ भूमी पर आप देखो, कलती जब लोगों ने किया, तो क्या क्या किस तरह की सजा मिली, इसको आप देखो, रामुर किटना बेद्वाम था, भूरु राम के अंदर उनी शक्ती नही थी, कि रामुर को मार पाते, दो कला उन्होंने परश्राम जी से प्रातन करके मां करके अनि लिया था, और फिर रामुर को मार पाय थे, चारवेट, छाशास्त्र, अठारा पुरान का जानकार था, कहता था, स्वर्ग तक सीड़ी लगा दूंगा, सीड़ी पर चड़ करके लोग स्वर्ग पहुंच जाएंगे, इतनी उसके अंदर जानकारी थी, ज्यान था, बिज्या थी, बड़े-बड़े देवता, ठहरते न यह सब उन्होंने उदाहरन देकर समझाया, लिखा तो उन्होंने जो घट में राम का चरित हो रहा है, राम चरित मानस, मानस के अंदर जो राम का चरित हो रहा है, उसको उन्होंने लिखा, लिकान उदाहरन देकर इसलिया समझाया, कि समझ में लोगों के आ जाएंगे, आप समझ जाओगे, तो समझो की लिखा तो उन्होंने उट्टर कांड में सब अध्यात्म के बारे में ही, लेकिन इधर से उन्होंने बाल कांड से शुरू किया है, और सरे कांड अलग अलग उन्होंने लिख रखे हैं, सब में अलग अलग तीजें आई हैं, तो इस लिए बत पर अगड़ा महतु है, इसलिए आपको समझा रहा हूं, प्रेम्यों, तो आपे समझो की उन्होंने ये बताया, कहा कि जखो बरू कुमेर सुरे समीरा, अर्वन सम्मु काहू नदीरा, बड़े प्रेटे उता, उसके सामने ठहरते नही थे, किसके रामण के हाठ जाते थे, इतना बियर था, जब देखा के लड़ाई के लिए निकला रामण, तो उसका जो भाई था, बिभीषण, वही दुखी हो गया, रामण रथी, बिरत रगवीरा, जेख बिभीषण, भयो अधीरा, कैसे ये बंदर और भालू, इनके सामने ठहर पाएंगे, ठहर पाएंगे, ये राक्षार, तो जब भंशा उठा करके, मुह में डाल करके, और निगल जाते हैं, तो ये बंदर और भालू कैसे ठहर पाएंगे, लेकिन तीन बुराई उसके अंदर जो थी, वही उसकी शक्ती को खतम कर देती थी, कौनसी बुराई थी, मुंस खाता था, शरापीता था और जब भुठी खराब होती थी, तो दूसरे की मा बहन की पहचान आँखों से खतम कर लेता था, तो आपको इसलिए बता रहूं, कि देखो उसका क्या हश्र हुआ, उसका क्या हाल हुआ, एक लाख पूत, सवाव लाख नाती, अप्टार आउमण घर, दिया नबाती, एक भी नहीं बचा, तो आप कैसे सोच सकते हो, कि ये डुनिया रहेगी, लोग रहेंगे, और कैसे अनी, यहां रामराजी आएगा, कैसे रामराजी रहेगा, कैसे ये मशूर जगह हो पाएगी, कैसे आप सोच सकते हो, देखो ये कबला कि लाज, आनी, सम्झेव जब जाने आपको समझने के जरूरत है, कि जारा आक्षोन ही सेना, छपर कोड़ ये अरवशी इसी वज़े से खतम हुए थे, किसकी वज़े से, कि नियत खराब हो गई थी, आंक का पानी मर गया था, दूसरे के लोग भलालचे में धन के, जो थन पर आए, विष्टे विष्वारी, द दूसरे का हिस्सा, दूसरे का दन बिष्व की तरह से होता है, लेकिन उसको पाने के जब इक्षा जबी, और उधर से हंटी नहीं, तब नश्वार, महा पुरुष आते हैं, संझाते हैं, बचाते हैं, अगर लोग मान जाते हैं, तब तो दया बशा देते हैं, और अगर नह मानते हैं, तो समझो कि काल का रूपधारन कर लेते हैं, देखो, बच्वान राम को ही देख लीजे, कई रूप में रहे, आप समझो जब उनको दृकरने को हुआ, धनस्मान उसा कर गे, रधर रूपधारन कर लिया, दया भाव उनके अंदर, पहले देखो कितने रहे, कथा सुनते रहते हो, ऐसे कर्ष्ण ने समझाया, खूब समझाया, का मान जाओ, मान जाओ, देखो, इनका भी हक होता है, इनको देखो कुछ हिस्सा, इनका भी होता है, लेकन कोरों ने कहा, सुई के नख के बराबर भी जमीन नहीं देंगे, ताब बोले कि अब तो बिनाश काले भी पिडित बुद्धी, इनकी बुद्धी भी पिडित हो गई, अब तो बिनाश होरना ही होरना है, लेकन तो भी दया भाव उने खटम ने किया, हाँ पर समझो, जो काम करने के लिए आते हैं, कौन आते हैं, जैसे भगवान राम जिन को कहा गया, भगवान कृष्ण जैसे भगवान बुद्ध कहा गया, भगवान प्रभस्वाम जो कहा गया, भगवान जो कहे गए, यह आते हैं काम करने के लिए, धर्म की अस्थापना के लिए, और रचाजियों के संघार के लिए, तो इनके अंदर दोनो धार होती है, दया-दार और काल-दार, देखो जो काल काम है वो भी करता हूं, और दया बाव भी है मेरे अंदर, जो दया के गाड पर बैठता है, उसको दया देता हूं, जो काल के अर्थान पर रहता है, उसको सजा भी देता हूं, जो काल के अर्थान पर रहता है, उसको सजा भी देता हूं, जो कुछन के अंदर दया पर शुरू होने को जब हुआ तो उर्वी करनाटक में एक राज है अब ही है उर्वी के जो राजा थे वो किशी के तरफ नहीं गय थे और नहीं तो इन लोगों ने अपनी अपनी टीम बनाई थी अपना द्याल बनाया था तो कुछ राजा पांडों की तरफ गए जाजा तर कौरों की तरफ लड़ाई करने के लिए के लिए गए वो किशी के तरफ नहीं गए तो जब महाभारत शुरू हने को हुआ तो किष्ट्न के पास गए भुदुवी के दाजा और उन्होंने कहा कि महा भारत होगा अब उसको कोई टाल नहीं सकता है मैंने भी समझाया और आप कि महाबारत तो आपकराद हो गए, गुराचारियों का संघार हो जाएगा, सर्जनों की रक्षा हो जाएगी, लेकिन ये भूखे मरेंगे, खाएं के कहां, अठारा दिन का अपका महाबारत चलेगा, यह अभी मुझे मुझे मालूम है, साधना करते थे, जो साधना करता है, उसको ये चीजे मालूम हो जाती हैं बवीशी की, जो साधना लेता है, उसी को साध भी कहते हैं, उसी को बहुत सी लोग साधना कहने लगें, कई तरह का साधना होता है, जो शरीर को साध लेता है, कप्दा उतार करके पेट देता है, जो घ वो भी एक साधना ही है. तो शजीर को साधना, अमन को साधना, आजी समझो, यह सब साधना है. अब जो जर्शी साधना करता है, उसको वो चीज मिलती है. तो साधना करते हैं, तो का आठारा दिन तक तो महाँ बारत चलेगा. लेकिन यह खाएंगे कहां, यह तो अनों टर्शी फोज को खिलाएगा कौन, तो यह तो भूखे मर जाएंगे, तो भूखे मरना, यह तो एक बड़ा पराद है, भूखे को रोटी खिलाना, यह तो पूरी का काम है, भूखे मर देना, यह तो पाप का काम है, तो एक वाप यह भी करो गया तो एक खाएंगे कहाँ इसके बारे में क्या सोचा तब कि सुने का आप प्रस्म कर रहे हो तो आप कुछ शोचे भी होगे बोले आप अबर हुकम करो तो मैं दोनों को खिला डूंगा मैं बंदा रचलाओंगा तो बोले आप इससे अच्छा और क्या होगा आप से अच्छा कौन मिलेगा आप हिस रहे ले लो इनको इस खिलाने का फूखे ना मरे ये तो इसके बारे में तो मैंने सोचा भी नहीं था भाट अच्छा रहा आपको यह अक लाई तो उन्होंने बंदारे चलाया था अब शिफ़त थी उस बंदारे के किमपाचता नहीं था और कोई भूखा भी नहीं रहता था तब जो मुहावारत खतम हो गया तब पुठवी के रजा से पूछा लोगोंने कि आपको अंधाजा कैसे लगता था कि इतने मर जाएंगे इतने रहेंगे तब उन्होंने का किष्णा मुमफली काते थे तो जब उन्होंने के लिए जाते थे तो उनके सिराने में गिन करके मुमफली रख देता था अब एक मुमफली काये समझो पचास हजार जाएंगे तो यह इस तरह से मुए अंदाजा लगा लेता था तो यह तो उन्हें उनकी विशेष्टा बताई, शिफ़त बताई मनुश्यरीर में ही रहते हैं महापुरुस जो भी आते हैं मनुश्यरीर में रहते हैं लेकिन जो ताकते होती हैं, शक्तियां होती हैं उनको उपर से मिलती है और जब जैसा समय रहता है उसी हिसाब से महापुरुस आते हैं जो बगवान राम बादा कला लेकर आए थे और बगवान किस्म को सोला कला लेकर आना पड़ा और संत जब आए एक तेता दौा पर खतम हुआ तो वो बराबर अप्टादा कला उनको लेक होता है ऐसे ही ताकत इनको मिलती है तो ताकत इनको मिलती है उसी हिसाब से यह काम करते हैं तो आप समझनी के जरूरत है प्रेमियों ताकत से अपनी हो करते थे हर जुद को कि महाबारत में यह होगा तो तो दनुष उठाई दे रहे थे किस्न ने कहा चलो महाबारत शुरू के ही तो अभी लोग खड़े हैं, इनको मार करके, मैं नर्क नहीं जाना चाहता हूं, अरे, कृष्ण बोले तुम ने अभी हमको पैश्चाना नहीं, अभी पैश्चान करता हूं, बैठाया, बैठाया, और खाबन करो हां, अर रोनों आखों को एक जगा पर तिकाओ, और ध्य पर बोले अभ बढ़ेगा, फिर उनोंने अपनी ताकट से ठोका, कहां ठोका, वहीं जहां कर्म जमा होते हैं, यह आत्मा इने दोनों आखों के बीच में बैठी हुई, वहीं पर चटो संता करना है, वहीं जहां पर अच्छे और बुरे कर्म होते हैं, वह जमा होते हैं, बल आम ताकतवर सीख करके बना लेता है, और पढ़ करके विद्या का ज्यान कर लेता है, समझो यह तो उसके उपर निर्वा देता है, लेकिन यह जो कर्म हैं, इसको अगर नहीं सीख पाता है, तो मनुष्य शरीर धारन करने की वज़र से, कुछ जान में, कुछ अंजान में कर कर्म सभी के आ जाते हैं, तो उनिके भी कर्म थे, तो उनिकी आँख अंदर की नहीं खुली, इन्हे दोनों अखों के बीच में, जो तीसरी आँख है, जिसको आत्म चक्षू, शुनेत्र कहा जाता है, अनि समझो कि वो बंद था, ठोका, कर्म हटे, तब देखा, क्यों यह के चाकर कर्सुतरसन्य तो साफ को गात दिया पहले हैं, मुझे तो खाली, जी कांदिव उठा करके आँख बंद करके तीर को छोड़ना ही है, उठा लिया गांदिव और आँख बंद करके तीर छोड़ते ही क्यों उखले हैं, अपको मैं प्रमाद देकर बताँँ, सिध य chưa कि जब बपरीक इसका प्रमाद दिया, Maha Bhaarat कि अई जब खद्रव कुछे। तब उस समय पर आप समझो कि ये सब पहुंचने लग गए, खुशी मननने लग गए, तब अपनी अपनी तारीफ करने लग गए, भीम ने कहा मैं ने मारा, नेकुलने कहा मैं ने मारा, साथेव ने कहा मैं ने मारा, किस्ना ने कहा मारा किस्ने, तो पूरा महाबारत रेखा है, वो बताएगा कौन देखा था बबरीग बबरीग का शिर्कार्ट करके वहां रखती है था वर्दान मंगा था उसमें कि मैं पूरा महाबारत देखलू तब मेरे प्रहान निकलें बहुत बीर था आपको बता दूँ स्वाइदने सुने हो बहुत से दो जब महाबारत शुरू होने को हुआ खड़ा हुआ था पीपल के पेर की नीचे बगड़ी किसन बगवान जाजा ले रहे थे कौन-कौन बीर आए है देखा तो का तू कौन है यहां क्यों खड़ा है लड़ाई लड़ने के लिए लड़ाई लड़ने के लिए हथियार को तेरे कुछ है नहीं लड़े का ऐसे तीन तीर था उसके पास कहा इसे से लड़ूंगा बोले इतना बड़ा महाबारत तो केवल तीन तीर से लड़ेगा बुला एक-एक तीर कमाल दिखाएंगे क्या कमाल दिखाएंगे निकाला एक ते और कहा जखो इसको मैं छोड़ने जा रहा हूँ पीपल के पेन के उपर जितने भी पत्ते हैं सब को नठी करेगा और नठी करके जमीन पर आएगा जमीन पर जितने भी सुखे केले पत्ते पड़े हुए हैं उनको नठी करेगा और नठी करके फिर हमारे पास आजाएंगे कि खिशन ने एक पत्ते को अपने मुठ्छी में ले लिया और दूसरे को पैर के नीचे दबा दिया सोचे देखे मेरे पास कैसे आता है छोड़ा उसने सारे पत्तों को नीचे उपर के बींध करके और कृष्ण के पैर की तरफ आगे बढ़ा तब बोला पैर हटाओ ने तो पैर भी नठी हो जाएगा पैर हटाया उस पत्ते को भी नठी किया फिर इनके हाथ के तरफ बढ़ा कृष्ण के तब फिर वो चिल लाया मुठ़्ी खोल दो नहीं हाथ चला जाएगा मुठ़्ी खोला उस पत्ते को भी नठी करके और उसके पास सरकश में आ गया इसने कहा बढ़ा पीर है भाई बड़ी कला इसको आती है और अठ्यार भी इसके चोखे है तो महा भारत का तो महा महा भारत हो जाएगा अठ्थारा दिन में तो नहीं खत्म हो पाएगा पूछा उससे कि तू लड़ेगा किस के तरफ से बोला जो हारेगा उसी की तरफ से लड़ूगा किसन ने कहा फिर तो हम और ये डोनों आमने सामने हो जाएगे तब उस से कहा ये बतार कि तू तेरे अंदर और कोई भिशेष्टा है, खाशियत है बोला मैं दानी हूँ, क्या चीज़ दान करते हो मेरे पास जो चीज़ एती है, कोई मांगता है, दे देता हूँ मुझे भी देगा, दे दूँगा तो कहा तू अपना सिर मुझे दान में दे दे बोला ठीक है, कह दिया है तो आनी समय लोगे देना ही देना है का न रगुकुल रिट सदा चलियाई, प्रान जाई उबर बचन जाई पहले के समय में जो जबान दे देते थे, पूरा करते थे राजा देशरत ने जबान का ही तो अनी समय लोग पालन किया और अपने हिर्दे के टुकड़े को राम को अपने राजगदी देने वाली जगह से उतार करके और जंगल वजवा दिया था तो आपको समझने की जरूरत है प्रेमियों कि उसने कहा ठीक है शिर तो कात लो हमारा लेकिन मैं महाबारत देख रूँ तब मेरे प्राहन निखलें बड़ी बड़ी कलाती थी दुगों को अनि श्रम्यों की सिर्ग भी उसका जिंदा रहा आप समझने की सिर्कात देते थे और ऐसे जोड देते थे और फिर खड़ा होजाता था आदिम यह सब इज्ज्या थी आप देखो हनुमान जी पुड़ करके गए और जब पहाल उठा करके लाने को हुआ तो भारी बरकम शर अब फिर उड़ने को हुआ तो फिर छोटे हो गए और मशक्ति को जागित किया और फिर आप समझो की उड़ करके आए और फिर गर्माशक्ति को लाए कि पहाड जैसा वो पहाड हो गया और अन्मान का शरी जैसा था वशे हो गए यह सब शक्तिया है और मागर्मा महमा लग नहीं हैं ये सब आप पे अंदर हैं लेकिन ये कला ये चीज़ आप प्रेमियों बोल चुके हो अगर वही जग्रित हो जाए फिटो पिटो आपको पाप्पी पेट के लिए गुनाह करने की गलती करने की कोई जरूरत ही नहीं रह जाए जय गुर्देव अभी आपने बाबा उमा कांथ जी महराज के सत संग को सुना बाबा जी अन किसी से चंदा न लेकर अपने प्रेमियों के सहयोग से देश विदेश में तमाम जनहित के काम करते हुए सभी तरह की तकलिफों को दूर करने वा प्रभु के मिलने का उपाए बता करते हैं आप इस जीवन के इस बचे हुए समय में समय निकाल कर बाबा जी से जरूर मिलियेगा आपके सुझाव के लिए वाट्सेप नमबर 9575600700 जय गुर्देव जय गुर्देव